दोस्तों, सांप और नेवले की दुश्मनी तो बहुत पुरानी है, पर क्या आप ये जानते हैं कि ये दोनों जानी दुश्मन क्यों होते हैं? लड़ाई में सांप और नेवला दोनों ही जख्मी होते हैं, पर ज्यादातर केसेस में नेवला सांप को मार देता है। पर क्या आप ये जानते हैं कि सांप और नेवले में जानी दुश्मनी क्यों होती है? सांप एक रेंगने वाला जीव है और सांप उन सबों के लिए एक दुश्मन बन जाता है जो जमीन पर अपना घर बनाते हैं, क्योंकि सांप उनके घर में घुसकर उनके अंडे खा जाता है या उनके बच्चों को खा जाता है। और जंगल में पाए जाने वाले नेवलों पर सांप का असर भी कम होता है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि नेवला सांप को बहुत ही समझदारी से मारता है। नेवला काफी ज्यादा फुर्तीला होता है, इसीलिए वो सांप के काटने से बच जाता है। बहुत से केसेस में सांप मरने से पहले नेवले को काट लेता है, पर हैरान कर देने वाली बात तो ये है कि नेवले पर सांप के जहर का कोई असर नहीं होता है।